नमस्ते दोस्तों मैं आपका दोस्तेमित आप सब का मेरी यूटूब चनल में बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं एक अडिशनल न्यू कोर्स के बार में जो हमारा एकाडमी है Global Pharma Academy यहां पे हमने इंट्रोडूस किया क्योंकि कई सारे स्टूडंस के ऐसे क्वेरी थे कि हम उसर ऐसा कौन सा कोर्स करें जो हम सब के लिए बेनिफीशल हो हर एक स्टूडंस के लिए बेनिफीशल हो या फिर एक ऐसा स्टुडन्ट जहां पर काफी ज्यादा करियर गया थे लेकिन वो जॉब सर्ज करता है लेकिन उसको एफेक्ट्वी जॉब नहीं मिलता तो यह सारे लोगों के लिए हमने एक आईडियल कोर्स हम लेकिया है वो है स्किल डेवलप्मेंट प्रोग्राम क्यूंक कि दोमें नॉलेज तो डेफिनेटली आपको चाहिए रिस्पेक्टिव टू यूवर डिपार्मेंट जैसे कि अगर आप क्लिनिकल रुसेश में जाना चाहिए फार्मक विजलांस रेगिलेटर अफेर्स मेडिकल कोडिंग मेडिकल राइटिंग डेटा मैनेजमेंट इसके इसके लिए हमारे इंडिविजुल कोर्सेस जिसके आपको जानकारी पूरी मिल जाएगा अगर आपको इस कोर्सेस की जानकारी चाहिए तो यहां पे आप कॉंटेट कर सकते हैं लेकिन अगर आप स्टुड़न्ट है और आपको मैंने जैसे जो क्राइटरिया बताएं कि यहां पे हमारे निव कोर्स में लांच करने जा रहे वो है skill development program that is one month online course in skill development अब skill development मतलब क्या skill development मतलब soft skills एक student में या जब आप job करना चाहते हो तो पहले आप में वो skills होने जरूरी है जो professionalism लाना जरूरी है जैसे आपका mindset एक professional level पे for example अगर आप corporate world पे जाते हो तो उसका जो skills development personality development communication skills technical skills वो बहुत important है जो आपको academics में नहीं मिलती तो यह course में आपको वो चीज़े देने की हम कोशिश कर रहा है और soft skill development मतलब overall आपका development जो mindset रहेगा then physical development रहेगा and at the same time technical development so overall आपका ऐसा development रहेगा जो job के लिए effectively search भी कर पाऊ job apply भी कर पाऊ job के लिए interview के लिए preparation भी कर पाऊ और after getting job also आप professional ethigates जो है वो properly follow कर पाऊ तो यह सारी चीज़े हम यहां पे skill development program में बताते हैं तो चलिए इस interesting video को start करते हैं सबसे पहले में बात करूंगा skill development program के benefits के बारे में सबसे पहला benefit है mindset आपका mindset ऐसा रहते हैं जौब नहीं है जौब बिलकुल ही नहीं मिल रहा कैसे job search करें कौन सी company अच्छी रहेगी यह सारे questions होते हैं इस सारे सवालों का जवाब आज हम इस course में देने वाले मतलब यहां पे जो अलग अलग topics है इससे आपको automatically connect हो जाएगा दूसरा है यह certificate course है तो आपको at the end हमारी organization ISO and MSME certified है इससे आपको certification मिलेगा completion का इसके बाद next है यहाँ पर live classes रहेगी with recording भी आपको मिलेगा then expert learning मिलेगा top expert आपको सीखाएंगे जो आप easily आसान बास है में हम समझाने की कोशिश करेंगे इसके बाद next है professionalism में जो बात कर रहा हूं जो अगर आप company में जाते है तो वह कैसे etx सीखेंगे तो professional etx भी आप सीख सकते हैं यह सारे benefits है इस still development program और एक बहुत important benefit है आपको यहाँ पे हम ना कि सिर्फ सिखाएंगे at the same time हम आपको task भी देंगे आपका preparation भी रहेगा तो individual class test भी होगी और कुछ presentation या कुछ task हम आपको देंगे जिसकी वाज़े से आप individually भी prepare कर पाओगे okay so हमने यह theoretical plus आपको real life experience देने के हम कोचिश करेंगे इस course के दोरा तो चलिए हम इस course में क्या-क्या syllabus रहेगा इसके बारे में हम बात करेंगे तो सबसे पहले जो topic है वो रहेगा interview preparation इसके बाद HR interview question and answer जैसे कि आप जानते हैं कि interview में कई सरे rounds होते technical round HR round manager round aptitude test round so इसके बार में हम यहाँ पे बताए इसके बात करेंगे इसके बाद next interview कितने प्रकार के होते हैं and its type interview and its type then HR recruitment and its process जैसे HR के recruitment process क्या होती है job कैसे निकलते हैं और HR का काम कैसे होता है और आपको समझना ही है जरूरी है कि आपने जो region आपने share किया है वो कैसे आगे process होता है और short list होता है नहीं होता है कैसे आपको पता चलता है और इसका end to end आप क्या मतलब पूरा process हम यहाँ पे बताएंगे इसके बाद email writing and job searching skill यह जरूरे कैसे आप effectively email writing करोगे job search properly कैसे करेंगे proper related to the domain हम यह लाइव आपको बता देंगे इसके बाद next English speaking and communication यह बहुत लोगों की दिखाते होती है English speaking कितना effective है यह हम बताएंगे communication कितना जरूरी है मतलब कैसी communicate करेंगे और कितना English आपको properly लगता है job के लिए इसके बाद next computer skill अब computer skill बहुत जरूरे आज के healthcare IT jobs में जो आप बोल सकते हैं कि MS Office MS World Excel PowerPoint यह जो proper technical skill है यह आपको हम बताएंगे बाकि जो company वो आपको training देगी individual software का लेकिन यहां का MS Office का training आपको कई पर नहीं मेलेगा हम आपको इस skill development program में provide कर रहे हैं इसके बाद next SWOT analysis इसके बाद personality development and presentation skill अब बात करते हैं इसमें eligibility क्या होती है मतलब कौन यह course कर सकता है तो कोई भी कर सकता है जो student है second year में third year में first year में diploma है graduate है post graduate है lab science हो कोई भी विल्ट से में क्यों कोल रहा हूँ क्योंकि हर एक person को यह जरूरी सकी है process तो सही ही रहती है लेकिन overall आपको वो जानना जरुरह है कि effective कैसे process होती है आपका जो job searching का हो या फिर job rounds का information हो या फिर after getting job का जो आपको इतिगेर्स होते प्रोपेशन यह सारे समझे अब यह course कैसे आप ले सकते enroll कैसे कर सकते तो इसकी फीज है 999 रुपेश हमने इसकी फीज रखी है so that everyone can afford this तो हमारा जो मोट्यू है Global Pharma Icard में का वह है education to all so that हम effective costing में सारी information effective provide training को जीच करते so that आपको आपकी dream job मिल पाए okay तो यह कैसे enroll कर सकते simple है description में मैं एक link दे दूँगा रेजोपी की वहाँ पे click करके net banking through आप पे कर सकते otherwise यहां पर नंबर दिख रहा है यहां पर यहां पर आप online gpa पहुंप प्रेटियम जो भी है आपके बास वहां से आप कर सकते हैं और basically payment करने के बाद आपको एक ही काम करना है इस नंबर पर WhatsApp है इस नंबर पर आपको name email id qualification location share करने और इसके बाद आपको email आ जाएगा registration का और उसके बाद आपको class में add किया जाएगा तो basically हम 46 maximum ले रहे हैं 46 इससे आगे नहीं लेंगे क्योंकि पूरा preparation task यह भी करना होगा हर एक students को तो उसका मतलब बहुत important है इसके लिए हम 46 इसके बाद हम बात करेंगे भी time key और कब कब रहेगा और कहा कब से start होगा यह course शुरू होगा 1 December 2023 से शुरू होगा timing रहेगा सुबह 8-9 बचे और यह सिर्फ weekdays में ही course है weekend में नहीं है Monday to Friday तक ही रहेगा ठीक है तो at the end of the December यह चलेगा one month का रहेगा वहाँ पर मैंने जो बता है वह पूरा यह syllabus रहेगा at the same time हम कुछ task भी देंगे आपको class test भी रहेंगे और आपका individual preparation लेने के हम कोशिश करेंगे तो यह announcement हर हर students के लिए मुझे लगता है बहुत ज़रू लीथी बहुत सार लोगों का request था skill development program के लिए तो finally हमने बहुत सारा study करके research करके यह structure बना है तो definitely आपके लिए बहुत helpful रहेगा तो यह वीडियो अच्छा लगता है आनौस में लगती है अच्छे लगती है तो वीडियो को like करें और अभी भी कुछ query related to the skill development program आप हम description में Google form देंगे उसको आप fill up कर सकते है या फिर यहां देंगे लगती है यह वीडियो को डेड़े है प्री यहां आप लगता है और यहां करेंगे है जय कर्के दो टर चारा आप है वे आप है जै